Hi friends, Rajput education centre में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, यूपी टेट के पेपर में हिंदी वाले सेक्शन में बार बार जो प्रश्न आते हैं उन्हीं को हम करेंगे। दोस्तों, जो उत्तर प्रदेश में शिक्षक पात्रता परीक्षा होती है उसी में से एक सेक्शन हिंदी का पोर्शन होता है, उसमें बार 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 जो प्रश्न आते हैं उन्हीं प्रश्नों को हम करेंगे। तो आइए पहले प्रश्न पर देखते हैं। निम्न में से संयुक्त व्यंजन कौन सा नहीं है? तो दोस्तों इसके ऑप्शन है त्रा, छा या ज्ञा। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा या, क्योंकि दोस्तों आपको बता दूं कि या अंतस्थ व्यंजन होता है। अंतस्थ व्यंजन चार होते हैं, या, व, र, ल, और छा, त्र, ज्ञ, स्र, ये सारे संयुक्त व्यंजन होते हैं। अगला प्रश्न, जिनका उच्चारण ऊपर के दांतों पर जीभ लगाने से होता है उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन है मूर्धन्य, कंठ, दंत, अनुनासिक। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा दंत, क्योंकि जब भी हम किसी वर्ण का उच्चारण करते हैं तो हमारी जीभ ऊपर के दांतों पर स्पर्श करती है तो उसका उच्चारण दंत होता है। अगला प्रश्न, भाषा की सबसे छोटी इकाई है। ऑप्शन है लिपि, वर्ड, शब्द, वाक्य। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा वर्ड। वर्ड कह सकते हैं या इसका दूसरा रूप रूप कह सकते हैं या दूसरा नाम अक्षर भी होता है, क्योंकि इनके हम टुकड़े नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों इसमें लिपि की बात करें तो लिपि की बात करें तो हम कह सकते हैं जब भी हम किसी भाषा को लिखित या स्थायी रूप देने के लिए जो भी लिखित चिन्हों या प्रतीकों का प्रयोग होता है उसे लिपि कहते हैं। और शब्द की बात करें तो दो या दो से अधिक वर्ण मिलकर एक सार्थक अर्थ देते हैं उसे शब्द कहते हैं। और वाक्य की बात करें तो दो या दो से अधिक शब्द मिलकर एक सार्थक अर्थ प्रदान करें उसे वाक्य कहते हैं। अगला प्रश्न, अल्पप्राण ध्वनियों का समूह कौन है? तो दोस्तों इसका आंसर बी वाला हो जाएगा चा, जा, वा। अल्पप्राण की बात करें दोस्तों तो जब भी हम किसी भी वर्ण का उच्चारण करते हैं तो हमारी सांसों पर बहुत कम बल लगता है तो उसे अल्पप्राण ध्वनि कहते हैं। वर्गीय व्यंजन में पहला और तीसरा और पांचवा जो वर्ग होता है वो सारे अल्पप्राण कहलाते हैं। अगला प्रश्न, हिंदी में व्यंजन वर्णों की संख्या है। तो ऑप्शन है तीस, अट्ठाईस, तैंतीस, पैंतीस। तो इसका आंसर दोस्तों हो जाएगा तैंतीस और तेरह स्वर होते हैं।
अगर हिंदी में कुल वर्डों की बात करें तो टोटल वर्ड होते हैं 52। उन बावन अक्षरों में उनतालीस व्यंजन होते हैं और तेरह स्वर होते हैं। अगला प्रश्न, स्वर किसका भेद है? संधि, समास, वर्ण, लिंग। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा वर्ण। अगर हम संधि की संधि की बात करें तो वर्ण के मेल को संधि कहते हैं और समास की बात करें शब्दों के मेल से जो शब्द दूसरा शब्द बनता है उसे समास कहते हैं। और लिंग की बात करें तो लिंग का शाब्दिक अर्थ होता है पहचान करना, जिससे पुरुष और स्त्री होने का बोध होता है उसे लिंग कहते हैं। अगला प्रश्न है, उत्क्षिप्त ध्वनि का प्रयोग हुआ है। ऑप्शन है खसरा में, जफर में, आरजू में, पढ़ाई में। तो दोस्तों जो वर्गीय व्यंजन में डा और ढा के नीचे जो बिंदु होता है उसी को उत्क्षिप्त ध्वनि कहते हैं और ये हमेशा शब्द के बीच में ही प्रयोग होते हैं। और दोस्तों जफर में यहाँ जा के नीचे जो पॉइंट है, जा और फा, ये विदेश विदेशी वर्ड होते हैं या कह सकते हैं आगत वर्ड होते हैं। अगला प्रश्न, हिंदी वर्णमाला में अयोग वा कितने हैं? ऑप्शन है चार, तीन, दो, छः। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर वाला दो। हिंदी में अंग, आहा दो अयोग वा होते हैं, ना वो स्वर की श्रेणी में आते हैं ना व्यंजन की श्रेणी में आते हैं, वो स्वर और व्यंजन की बीच की कड़ी होती हैं, क्योंकि ये किसी के योग से मिलकर नहीं बने होते हैं, इसीलिए इन्हें अयोग वा कहा जाता है। अगला प्रश्न, निम्न में से महाप्राण वर्ण है बड़ा, का, था, चा। तो दोस्तों इसका आंसर था हो जाएगा। ये सारे महाप्राण नहीं है, केवल जो था वर्ड है वो महाप्राण है। अगर हम महाप्राण की बात करें, जब भी हम किसी वर्ड का उच्चारण करते हैं तो हमारी सांसों या प्राणों पर अधिक बल पड़ता है, उसे महाप्राण कहते हैं। और वर्गीय व्यंजन में दूसरा और चौथा जो वर्ग होता है वो महाप्राण होते हैं। अगला प्रश्न, ऊष्म वर्ण हैं। ऊष्म वर्ण दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा सा, सा, सा। जो तीनों सा हैं वो ऊष्म वर्ण होते हैं, इसके साथ हा भी आता है, तो ऊष्म वर्णों की संख्या दोस्तों चार होती है और या, रा, ल, ब ये चार अंतस्थ व्यंजन होते हैं। अगला प्रश्न, तालव्य व्यंजन है।
तालव्य व्यंजन हैं। तो दोस्तों इसका आंसर चा, छा, जा हो जाएगा। ये तालु से बोले जाते हैं या इनका उच्चारण तालु से होता है। अगला प्रश्न, अंतस्थ व्यंजन है। ऑप्शन है या र लब सा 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 छ त्र ज्ञ अंग। तो दोस्तों या र ल ब ये अंतस्थ व्यंजन होते हैं और सा सा हा ये ये सारे ऊष्म व्यंजन होते हैं और छ त्र ज्ञ ये संयुक्त व्यंजन होते हैं और अंग आहा ये अयोगवाह होते हैं। अगला प्रश्न, उत्क्षिप्त व्यंजन हैं। तो ऑप्शन है, पहला ऑप्शन है डा ढा, यही उत्क्षिप्त व्यंजन होते हैं। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में एक स्पर्श व्यंजन है। हा सा ल छ। तो दोस्तों स्पर्श व्यंजन केवल छा है, स्पर्श व्यंजन केवल छा है, हा ऊष्म व्यंजन है, हा और सा ऊष्म व्यंजन है और ला अंतस्थ व्यंजन है। अगला प्रश्न, कौन सा वर्ण ओष्ठ नहीं है? इस प्रश्न में कहा गया है कौन सा वर्ण ओष्ठ से उच्चारण नहीं होता है। तो दोस्तों ऊपर वाले तीन ऑप्शन उ, उ, व, उ, ये तीनों ओष्ठ से बोले जाते हैं और बड़ा आ ये ओष्ठ से नहीं बोला जाता है। Thank.